वेलकम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि E R C twenty wallet, T R C twenty wallet और Bep twenty wallet address क्या होते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप crypto में ट्रेडिंग करते होंगे तो आप बेप ट्वेंटी और E R C twenty wallet जैसे एड्रेस, आप wallet address जैसे नाम सुने होंगे। तो आज मैं आप लोगों को इसी वीडियो में इस बात को क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बताता हूँ मैं आप लोगों को कि E R C twenty wallet address क्या होते हैं। तो अगर किसी भी टोकन का अगर नाम लें, जैसा कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ एक टोकन, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे सॉल्ट है। सॉल्ट एक तरह के क्रिप्टो करेंसी टोकन है, ये कॉइन नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि ये कॉइन है या फिर E R C twenty wallet है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है लेफ्ट कॉर्नर साइड में, ठीक है। लेफ्ट कॉर्नर में यहाँ पे आप, आपको टॉप में दिख जाएगा। अगर आप trust wallet यूज करते होंगे तो उसे ओपन करेंगे और यहाँ पे आप सॉल्ट को अपने wallet में ऐड कर लेंगे और फिर वहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे E R C twenty लिखा हुआ आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है कि कोई भी टोकन जो E R C twenty wallet होते हैं उनका खुद का कोई भी ब्लॉकचेन नहीं होता है, वो किसी दूसरे कॉइन का ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं और जिस तरह के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का ये इस्तेमाल करते हैं उस तरह के इनका नाम पड़ता है, ठीक है। इन, ये इसका उस तरह के टोकन का जो wallet address होते हैं उस wallet address का उस कॉइन के जो network है उस network के हिसाब से इसका नाम पड़ता है, उस wallet के एड्रेस का नाम पड़ता है। तो यहाँ पे E R C twenty जो है ये इस सॉल्ट wallet, सॉल्ट टोकन का जो wallet address है वो E R C twenty type का है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये जो सॉल्ट है, सॉल्ट टोकन, ये इथेरियम का ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज करता है। कहने का मतलब अगर सॉल्ट आप किसी दूसरे wallet में भेजेंगे तो अगर आप डिसेंट्रलाइज्ड wallet यूज करेंगे तो वहाँ पे आपका जो ट्रांजैक्शन फ़ी है वो हमेशा आपसे इथेरियम में ही चार्ज किया जाएगा, न कि सॉल्ट में, ठीक है। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि अगर E R C twenty wallet हुआ तो इथेरियम के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा, और अगर T R C twenty wallet हुआ तो वो ट्रोन के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा, क्योंकि किसी भी टोकन का खुद का जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी होता है वो नहीं होता है, वो या तो किसी वो दूसरे किसी कॉइन के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे सॉल्ट जो है वो इथेरियम के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है, इसलिए इसका जो wallet address है वो E R C twenty है। अगर ये ट्रोन का ब्लॉकचेन इस्तेमाल करता तो इसका नाम होता T R C twenty या T R C ten wallet address.
और उसी तरह से अगर ये बाइनेंस स्मार्ट चेन का ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता तो इसका जो wallet address है उसका नाम पड़ता Bep20 wallet address, ठीक है। आपको मैं एक और यहाँ पे दिखाता हूँ जियो डी बी कॉइन, तो ये भी एक तरह का E R C twenty wallet address है, ठीक है। हालांकि जियो डी बी जो है वो टोकन है, कॉइन नहीं है। मैं आपको यहाँ पे इसको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको लेफ्ट कॉर्नर साइड में टॉप में आपको यहाँ पे ERC20 लिखा हुआ दिख जाएगा, जिसका मतलब है कि एक टोकन है, इसका कोई, कोई भी किसी भी तरह का ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी नहीं है। और ये जो है वो पूरी तरह से इथेरियम के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है, उसी पे पूरी तरह से डिपेंडेड है। अब मैं बैक आकर के आपको दिखाता हूँ और भी बहुत सारे कॉइन है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, पब देख सकते हैं इसका जो है। अब इसको मैं दिखाता हूँ ये किस तरह के ब्लॉकचेन का इस्तेमाल करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टॉप में Bep20 लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि बाइनेंस स्मार्ट चेन का ये ब्लॉकचेन का इस्तेमाल करता है और उसी पे पूरी तरह से डिपेंडेड है। कहने का मतलब कि उसी के ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इस टोकन को लॉन्च किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि E R C twenty, T R C twenty और Bep20 wallet address किस तरह के wallet address होते हैं और ये किस तरह के ब्लॉकचेन के ऊपर डिपेंडेड होता है, ठीक है। टोकन और कॉइन में बहुत सारे डिफरेंस है, इस डिफरेंस को किसी और video में आप लोग को बता दूंगा। उससे पहले आपको ये समझ लेना है पूरी तरह से। अगर ये video आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस video को लाइक कर दें और मेरे YouTube channel को Subscribe कर लें और मेरे telegram channel को सब ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं अपने telegram channel पे हमेशा crypto Airdrop डालता रहता हूँ और आप वहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे इस telegram channel को सब्स ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और भी मेरे किसी भी तरह के video आप देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन सारे video को आप देख सकते हैं वहाँ से, ठीक है। या तो आप मेरे चैनल पे जा कर के उन सारे video को भी देख सकते हैं। अगर आपको ये पता नहीं है कि आईसीओ क्या होता है, Airdrop क्या होता है, तो आप उन सारे video को भी आप देख सकते हैं। Video ऑलरेडी अवेलेबल है मेरे इस YouTube channel पे, आप जा कर के देख सकते हैं। और भी बहुत सारा अर्निंग video भी मैंने इस टेलीग्राम इस YouTube channel पे डाल के रखा है, आप उसे भी जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर video पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस video को लाइक कर दें, YouTube channel को Subscribe कर ले, bell icon प्रेस कर ले, ताकि कोई भी video मैं डालूँ उसका notification सीधा आपके मोबाइल स्क्रीन पर पहुँचे। Thank you so much for watching my video.